हेलो स्टूडेंट, आज के लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में मैंने दहेज प्रथा पर निबंध लिया है, जो आपके टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड परीक्षा के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। दहेज प्रथा एक अभिशाप बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट इससे है, ये आपकी परीक्षा में रिपीट हो सकता है, तो इसी को मैं आज आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे द्वारा अपलोड की गई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। टॉपिक है दहेज प्रथा एक अभिशाप। यहाँ पे एक हज़ार शब्दों का हमने निबंध लिया है। तो सबसे पहले हम प्रस्तावना या फिर भूमिका लिखेंगे। भूमिका में क्या लिखेंगे? दहेज प्रथा भारतीय समाज की एक प्राचीन परंपरा है जो समाज के लिए एक अभिशाप बन चुकी है। यह प्रथा समाज के विभिन्न वर्गों में व्याप्त है और इसके परिमाण परिणाम स्वरूप महिलाओं की स्थिति कमजोर हो रही है। दहेज प्रथा न केवल महिलाओं के प्रति अन्याय है, बल्कि यह समाज के आर्थिक और सामाजिक ताने बाने को भी कमजोर करती है। इस प्रथा के कारण गरीब और मध्यम वर्गीय परिवार आर्थिक दबाव में रहते हैं, जिससे उनके जीवन में समस्याएं उत्पन्न होती हैं। इस निबंध में हम दहेज प्रथा के कारण, प्रभाव और इसके उन्मूलन के उपायों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। फिर हेडिंग डालेंगे दहेज प्रथा का इतिहास। दहेज प्रथा का इतिहास में लिखेंगे, दहेज प्रथा की जड़ें भारतीय समाज में बहुत गहराई तक फैली हुई हैं। इसका आरंभ प्राचीन काल में हुआ था, जब माता पिता अपनी पुत्रियों को विवाह के समय उपहार स्वरूप आभूषण, संपत्ति या अन्य सामग्री प्रदान करते थे। इसका उद्देश्य था कि बेटी अपने ससुराल में सम्मानपूर्वक जीवन जी सके और उसकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ रहे। परंतु समय के साथ यह परंपरा बदल गई और समाज में इसे एक अनिवार्यता के रूप में देखा जाने लगा। धीरे धीरे यह प्रथा लड़की के परिवार पर भारी आर्थिक बोझ बनने लगी और लड़की की शादी एक व्यावसायिक सौदेबाजी की तरह हो गई। दहेज प्रथा के कारण। दहेज प्रथा के कई कारण हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख कारण निम्नलिखित हैं। पारंपरिक मान्यताएं। दहेज को समाज में एक परंपरा के रूप में देखा जाता है और इसे निभाना प्रत्येक परिवार का कर्तव्य माना जाता है। लोग इसे सामाजिक प्रतिष्ठा और सम्मान का प्रतीक मानते हैं। लिंग असमानता। भारतीय समाज में लड़कों और लड़कियों के बीच असमानता की गहरी जड़ें हैं। लड़के को परिवार का उत्तराधिकारी माना जाता है और लड़कियों को पराया धन। इस विचारधारा के कारण लड़के की शादी में अधिक दहेज की मांग की जाती है। शिक्षा और जागरूकता की कमी।
शिक्षा का अभाव और समाज में जागरूकता की कमी भी दहेज प्रथा को प्रोत्साहित करती है। लोग इसके नकारात्मक प्रभावों से अनभिज्ञ होते हैं और इसे सामाजिक अनिवार्यता के रूप में मानते हैं। आर्थिक स्थिति। कुछ परिवार अपनी आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए भी दहेज की मांग करते हैं। वे इसे अपने व्यापारिक लाभ के रूप में देखते हैं और लड़की के परिवार पर अनावश्यक दबाव डालते हैं। कानूनी परिवर्तन की कमी। यद्यपि दहेज प्रथा के खिलाफ कानून बनाए गए हैं, परंतु इनका सही से अनुपालन नहीं हो पाता है। इसके कारण यह प्रथा अब भी समाज में प्रचलित है। दहेज प्रथा के प्रभाव। दहेज प्रथा के समाज और परिवारों पर कई गंभीर और नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख प्रभाव निम्नलिखित है। महिलाओं पर अत्याचार। दहेज प्रथा के कारण महिलाओं पर अत्याचार बढ़ते जा रहे हैं। विवाह के बाद अगर लड़की का परिवार दहेज की मांग को पूरा नहीं कर पाता है तो लड़की को शारीरिक और मानसिक यातनाओं का सामना करना पड़ता है। दहेज के कारण कई महिलाएँ आत्महत्या करने को मजबूर हो जाती हैं। लड़कियों की हत्या। कई मामले में दहेज की अधिक मांग ना पूरी होने पर लड़कियों को मार डाला जाता है। इसे दहेज हत्या कहा जाता है और यह समाज में एक गंभीर अपराध के रूप में देखा जाता है। गरीब और मध्यम वर्गीय परिवारों पर आर्थिक दबाव। दहेज प्रथा के कारण गरीब और मध्यम वर्गीय परिवार आर्थिक रूप से अत्यधिक प्रभावित होते हैं। अपनी बेटियों की शादी के लिए उन्हें भारी मात्रा में धनराशि जुटानी पड़ती है, जिसके चलते वे कर्ज में डूब जाते हैं। लड़कियों का तिरस्कार। दहेज प्रथा के कारण समाज में लड़कियों का महत्व कम हो गया है। कई परिवार केवल इस डर से लड़कियों को जन्म नहीं देना चाहते कि उन्हें दहेज देना पड़ेगा। इस कारण से कन्या भ्रूण हत्या के मामले भी बढ़ रहे हैं। सामाजिक असमानता। दहेज प्रथा समाज में असमानता को भी बढ़ावा देती है। संपन्न परिवारों के लिए यह एक प्रदर्शन का साधन बन गई है, जबकि गरीब परिवार इसके चलते संघर्ष कर रहे हैं। दहेज प्रथा के उन्मूलन के लिए उठाए गए कदम। भारत सरकार ने दहेज प्रथा को समाप्त करने के लिए कई कानून कदम आ, कानूनी कदम उठाए हैं। कुछ प्रमुख कदम निम्नलिखित हैं। फिर लिखेंगे दहेज निरोधक कानून 1961। इस कानून के तहत दहेज लेना और दहेज देना दोनों ही अपराध माना गया है। इसमें दोषी पाए जाने पर सजा और जुर्माने का प्रावधान है। हालाँकि इस कानून की सख्ती से पालन नहीं हो पाता है, जिसके कारण दहेज प्रथा अब भी प्रचलित है। महिला सुरक्षा के लिए विशेष प्रावधान। दहेज के मामलों में महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करने के लिए कई प्रावधान किए गए हैं, जैसे कि घरेलू हिंसा अधिनियम और महिलाओं के लिए विशेष अदालतों की स्थापना। इन कानूनों का उद्देश्य महिलाओं को न्याय दिलाना और उनके खिलाफ होने वाले अत्याचारों को रोकना है। सामाजिक जागरूकता अभियान।
सरकार और विभिन्न सामाजिक संगठनों द्वारा दहेज प्रथा के खिलाफ जागरूकता फैलाने के लिए कई अभियान चलाए जाते हैं। इन अभियानों का उद्देश्य लोगों को दहेज प्रथा के नकारात्मक प्रभावों के बारे में जागरूक करना और उन्हें इसे छोड़ने के लिए प्रेरित करना है। शिक्षा और जागरूकता। शिक्षा और जागरूकता। शिक्षा का प्रसार और लोगों में जागरूकता बढ़ाने से दहेज प्रथा के उन्मूलन में मदद मिल रही है। शिक्षा से लोग दहेज प्रथा के प्रति जागरूक हो रहे हैं और इसे अस्वीकार करने लगे हैं। दहेज प्रथा के उन्मूलन के उपाय। दहेज प्रथा को समाप्त करने के लिए समाज और सरकार दोनों को मिलकर कार्य करना होगा। इसके लिए कुछ उपाय निम्नलिखित हैं। शिक्षा का प्रसार। दहेज प्रथा के उन्मूलन के लिए सबसे महत्वपूर्ण कदम शिक्षा का प्रसार है। लड़कियों और लड़कों दोनों को शिक्षा के महत्व को समझाना चाहिए और उन्हें आत्मनिर्भर बनने के लिए प्रेरित करना चाहिए। कानूनी प्रवर्तन। दहेज विरोधी कानूनों को सख्ती से पालन करना ज़रूरी है। दोषियों को सज़ा मिलनी चाहिए ताकि वे समाज में एक मजबूत संदेश जाए। सामाजिक जागरूकता। समाज में जागरूकता फैलाने के लिए निरंतर प्रयास किए जाने चाहिए। दहेज प्रथा के खिलाफ सार्वजनिक कार्यक्रम, सेमिनार और मीडिया के माध्यम से लोगों को इसके नुकसान के बारे में जागरूक किया जाना चाहिए। लड़कियों की सुरक्षा। सरकार को लड़कियों की सुरक्षा के लिए विशेष प्रावधान करने चाहिए, प्रावधान करने चाहिए ताकि उन्हें किसी भी प्रकार के अत्याचार का सामना ना करना पड़े। समानता की भावना। समाज में लड़कियों और लड़कों के बीच समानता की भावना को बढ़ावा देना आवश्यक है। लिंग आधारित असमानता को समाप्त करना ही दहेज प्रथा का उन्मूलन का मुख्य आधार है। फिर लिखेंगे निष्कर्ष में क्या लिखेंगे साथियों, दहेज प्रथा भारतीय समाज के लिए गंभीर समस्या है जो महिलाओं के साथ साथ समाज के अन्य वर्गों को भी प्रभावित कर रही है। इसके उन्मूलन के लिए सरकार, समाज और व्यक्तिगत स्तर पर प्रयास करना आवश्यक है। हमें इस कुप्रथा को समाप्त करने के लिए एकजुट होकर कार्य करना होगा और एक ऐसा समाज बनाना होगा जहां लड़कियों को सम्मान हो, लड़कियों का सम्मान हो और उन्हें समान अधिकार मिले। दहेज प्रथा को समाप्त करके ही हम एक सशक्त और समृद्ध समाज की स्थापना कर सकते हैं। तो साथियों, यहाँ पे मैंने आपको दहेज प्रथा से रिलेटेड बहुत सारे पॉइंट्स बताए हैं। इन पॉइंट्स को अपने माइंड में माइंड मेकअप करके आप अपने निबंध को अच्छा से अच्छा लिख सकते हैं, जिससे आप अच्छा नंबर पा सकें। तो वीडियो को एक बार साथियों लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।